हेलो एवरीवन, मैं हूँ RUCHI और Do it with RUCHI में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Restaurant style matar paneer की सब्जी। आइए फिर स्टार्ट करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे पनीर। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पनीर लिया है, 150 ग्राम मटर ली है, फ्रोजन मटर लिया है, आप फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। दो बड़े प्याज, लहसुन की कलियाँ हैं 10-12, अदरक का टुकड़ा है, दो टमाटर हैं, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, नमक अपने स्वाद के अनुसार, छः बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल, धनिया पत्ता गार्निशिंग के लिए, दो बड़े चम्मच दही, दही को फेंट कर लेंगे, पैन चढ़ा देंगे, इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। अब इसमें हम पनीर को फ्राई करेंगे। पनीर को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस हल्का सा ही फ्राई करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बस पनीर हमारा फ्राई हो चुका है, इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर से पैन चढ़ा देंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे, जीरा डाल देंगे, प्याज डाल देंगे। प्याज को बहुत बारीक नहीं काटेंगे क्योंकि इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, अदरक डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको एक से दो मिनट तक भूनेंगे। प्याज हमारा भुन चुका है, इसमें हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी अच्छे से गला लेंगे, इससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसको अब ठंडा होने के लिए रख देंगे। मिक्सर हमारा ठंडा हो चुका है, इसको एक ब्लेंडिंग जार में डाल के इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट हमारा तैयार है। पैन चढ़ाएंगे, इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे और पेस्ट को हम भूनेंगे। ये टमाटर प्याज का पेस्ट है, इसको लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे भूनेंगे। अब इसमें हम अपने मसाले डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर डाल दिया, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर। अब इसमें हम आधा कप के करीब पानी डाल देंगे और इसको लगातार चलाते हुए अपने मसालों को हम भून लेंगे। इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे, फिर से चला देंगे ताकि हमारे मसाले नीचे से लगे नहीं।
ढक के रख दिया है। अब बस मसालों का कलर चेंज होने लगा है। इसमें हम अब दही डाल देंगे। दही डालते वक्त गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और चलाते हुए इसको भूनेंगे और दही को फेंट कर ही लेंगे। मसाला हमारा भुन चुका है, तेल छोड़ने लगा है। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर फ्रोजन मटर ली थी। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो पहले उसको दो मिनट तक पानी में बॉईल कर लें। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी एक गिलास से थोड़ा सा कम डालेंगे। आप अपने अनुसार भी पानी डाल सकते हैं। आपको ग्रेवी कैसी चाहिए उस हिसाब से, पतली चाहिए या फिर गाढ़ी चाहिए तो ढक के रख देंगे थोड़ी देर के लिए। नमक डाल देंगे, थोड़ा सा चलाते रहेंगे, थोड़ी देर के लिए इसको ढक के रख देंगे। अब हम अपनी ग्रेवी में एक चुटकी रेड फ़ूड कलर डालेंगे। जब भी हम ग्रेवी में रेड फ़ूड कलर डालेंगे तो जो ग्रेवी का कलर है वो एकदम रेस्टोरेंट के जैसा दिखेगा। जैसे रेस्टोरेंट के फ़ूड बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं, वैसे आपकी भी सब्ज़ी बहुत ही अट्रैक्टिव और टेस्टी बनेगी। आप देख सकते हैं कि ग्रेवी का कलर कैसे चेंज हो गया, एकदम रेस्टोरेंट के जैसा दिखने लगा है। बस ग्रेवी हमारी तैयार है। अब इसमें हम अपना पनीर डाल देंगे। पनीर डालने के बाद इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे। बस सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। अब इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे। बस थोड़ा सा और चलाएंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। धनिया पत्ता डाल देंगे गार्निश के लिए। Restaurant style matar paneer तैयार है। एंजॉय कीजिए।